Morbius या कहे रियल वाला बैटमैन आ चुका है थिएटर्स में। अब रियल वाला बैटमैन इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि Morbius को उसकी पावर्स vampire बैट से ही मिली है। तो वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। आज सुबह मैं अटैक movie देखने गया, सुबह साढ़े छह बजे का शो, ऑलमोस्ट दस पंद्रह लोग थे। सुबह के शो में वैसे भी कम ही होते हैं। उसके बाद Morbius देखी, सुबह सवा नौ बजे का शो, तीन लोग बस। पर क्यों, किधर गई Marvel की हाइप? क्या Morbius इंपॉर्टेंट नहीं है? सारा प्यार बस स्पाइडरमैन को ही दोगे? स्टोरी है माइकल Morbius की, जिसको है एक रेयर ब्लड डिसीज। दिन में तीन बार खून बदलना पड़ता है, पर वो खुद भी एक डॉक्टर है। तो ये साइंटिस्ट डॉक्टर सबसे पहले तो आर्टिफिशियल ब्लड बनाता है ताकि उसके जैसे पेशेंट को खून की कमी कभी महसूस ना हो, और उसके इस इन्वेंशन की वजह से उसको नोबेल पुरस्कार भी ऑफर होता है। अपने आप को ठीक करने के लिए वो vampire बैट्स के जेनेटिक्स को खुद के जेनेटिक्स से मिलाने की कोशिश करता है और बन जाता है बैटमैन। I mean एक vampire. अब vampire बनने के बाद उसके सामने क्या-क्या चैलेंजेस आते हैं, उसका दुश्मन कौन है, वो vampire रहते हुए भी अच्छा है या बुरा, ये आपको film देखने के बाद पता चल ही जाएगा। film बस एक घंटा पैंतालीस मिनट की है, यानी बहुत छोटी, तो फटाफट खत्म भी हो जाती है। पर सच कहूं तो इसकी स्टोरी किसी भी दूसरे तीसरे सुपर हीरो की तरह ही है। मतलब खुद में कुछ खराबी या कमी होना, कुछ एक्सपेरिमेंट करना, उससे बॉडी में चेंजेस होना, सुपर ह्यूमन abilities आना, एक ही सोर्स से सुपर हीरो और सुपर villain दोनों का बनना, लास्ट में गुड वर्सेस इविल की फाइट और खत्म। रिजल्ट तो पता ही है। तो यही सब इस film में हमें दिखाया गया है, पर सुपर हीरो अलग है। अब film क्योंकि एक सुपर हीरो को इंट्रोड्यूस करवा रही है तो मैंने एक्सपेक्ट किया था कि एकदम हाई लेवल movie होने वाली है, पर इसमें आपको ज्यादा कुछ धांसू या एक्सट्रीमली चैलेंजिंग ऐसा कुछ नहीं मिलेगा। स्टोरी बहुत ही ज्यादा प्रेडिक्टेबल है, जो शायद आपको बोर भी कर सकती है। बट ध्यान में रखना कि Sony का ये Morbius MCU के साथ कनेक्ट जरूर करेगा। दो क्रेडिट सीन है इसमें, जिसमें MCU के साथ कनेक्शन वाली हिंट तो है और जो पूरे movie से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब पूरी movie एक तरफ और इसका लास्ट क्रेडिट सीन एक तरफ। Morbius के एक्टर jared Leto ने कमाल कर दिया है। He looks like the real vampire और ये रोल उन पर परफेक्टली सूट भी होता है। ट्रेलर में जो आपने वल्चर वाला सीन देखा होगा वो आपको पूरे movie में कहीं पर भी नहीं मिलेगा। वो एक्चुअली पोस्ट क्रेडिट का एक हिस्सा है जो उन्होंने ट्रेलर में ही दिखा दिया, वो भी छेड़खानी करके। पर wait for the second credit scene, वो थोड़ा हटके है। बाकी इस film में नए सुपर हीरो के अलावा कुछ भी ज्यादा खास नहीं है। बस अगर आपको ये याद रहे कि माइकल Morbius एक vampire है तो उसकी आगे आने वाली मूवीज को आप आराम से कनेक्ट कर लोगे। वैसे इस film में खून खराबा है, एक्चुअली vampire movie है तो खून खराबा तो दिखेगा ही, पर फिर भी उतना ज्यादा हार्डकोर नहीं दिखाया। तो ओवरऑल अगर बात करूं तो हाँ, ये एक ऐसी movie है जिसमें सुपर हीरो है, सुपर villain है, एक्शन है, वीएफएक्स तगड़े है, पर वही सेम पैटर्न स्टोरी। तो मैं दूंगा इस movie को 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।